नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका अपने चैनल एस्टोलोजिकल गुरुजी में और हमसे जुनने के लिए हमारे चैनल को सस्क्राइब कर सकते हैं और साथ में ही बिल आइकन को दबाए जिससे आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके पोस्तों सबसे पहले आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए क्योंकि बाद में आप लाइक करना भूल जाते हैं तो प्लिज इस वीडियो को टकसे लाइक कर दे तो चलिए सुर करते हैं आज का वीडियो खोस्त किताब और रास्ता और सोच अगर गलत हो तो गुमराह कर देते हैं कौन क्या कर रहा है कैसे कर रहा है और क्यों कर रहा है इन सब से आप जितना दूर रहोगी उतना ही खुश रहोगी ये बाते गाट बान दो अपने दिल का हल हर किसी को ना सुनाया करो यहां तमासा बनने में देर नहीं लगती अपने घर की बाती यारों को ना बताया करो क्योंकि तुम्हारी गैर मुझोदगी में वही तुम्हारी मजा की बज़ा बनेंगे अपने दोस्तों को उतनी ही राज बताओ कि कल को अगर वह दुस्मनी पर उतार हो जाए तो तुम्हें नुकसान ना पहुँचा सके अपने उंगलियों का इस्तेमाल हमेशा अपने गुनाहों को गिनने के लिए करो दूसरों को उंगलिया उठाने के लिए नहीं हर उस मैफेल में सामिल होने की कोशिस ना किया करो जहां तुम्हारा जोर ना हो दोस्त की गलती रेज पर लिखो ताकि पानी उसे मिटा सके और दोस्त की एहसास पत्थर पर लिखो ताकि कोई उसे मिटा ना सके औरत की उमर आदमी की कमाई कभी ना पूछो क्योंकि औरत कभी अपने लिए नहीं जीती और आदमी कभी अपने नहीं नहीं कमाता कोई भी कारण हो, कोई भी बात हो चिरो मत, युट्सा मत करो, जोर से मत बोलो मन सांत रखो, बिचार करो और पर निनेलो आवाज से आवाज नहीं मिटती, बलकि छुपती से मिटती है तकलिव सिर्फ आपको होगी, दुख भी आपको ही होगा मन सांत रखोगे तो सुख भी आपको ही मिलेगा खुस रहने की मोल मंत्र, जहां कदर नहीं वहाँ जाना नहीं जो सुनता नहीं उसे समझाना नहीं, जो पच्टा नहीं उसे खाना नहीं जो सत्य परविर उठे उसे मनाना नहीं जो नजरों से गिर जाए उसे उठाना नहीं जीवन में तकलीफ आये तो घवराना नहीं मौसम की तरह जो बल्ले उसे दोस्त बनाना नहीं कच्चे मकान दे कर कभी किसी से निस्ताना तोरना क्योंकि मिटी की पकर बहुत मजबूत होती है संग मर्मन पर तू अक्सर पैर फिसल ही जाय करते है याद रखना ये ब्रह्म है कि सब दुख दूर हो जाएंगे तब आपका मन प्रसंद होगा हकीकत तो ये है कि आप अपने मन को प्रसंद रखिए सब दुख अपने आप दूर हो जाएंगे रिस्ता दोस्ती और प्रेम उसी के साथ रखना जो तुम्हारे हसी के पीछे का दर्द गुस्से के पीछे का प्यार और मावग के पीछे की बज़ा को समझ सके जिन्दगी को ऐसे जीओ कोई हसे तो तुम्हारी बज़ा से तुम्हारे उपर नहीं और कोई रोय तो तुम्हारे लिए रोय तुम्हारी बज़ा से नहीं हमेशा लोगों की भावनाओं को समझो कई बार आस्वो का मतलब खुसी और मुस्कुराहट का मतलब दर्द होता है नसीहत दो मगर सर्मिंदा ना करो नसीहत दो तो अकेले में दो तारीफ करो तो सब के बीच करो उन बद्दुआओं से डरो जो बोल कर नहीं दी जाती अपना गुस्ता और अकर उन्हीं कभे मत दिखाना जिन्होंने तुम्हें पैदा किया और बड़ा किया याद रखना इनसान की बरबादी का वक्त तब शूरू हो जाता है जब वो सक्स की माबाब उसके गुस्से के डर से अपने जरूरत बताना और नसीयद देना छोड देती हैं इनसान चीजों की सिकायत कभी किसी से मत करना अपने किस्मत की, आुलाद के सामने अपने बरो की, अपना खुद का मकान होते हुए उसकी हालत की अपने माबाप और गुरू की, पत्नी के सामने उसकी घरवालों की, गैर के सामने दोस्तों की और रुखसत होने के बाद अपने महमानों की सिकायत कभी किसी से ना करना नियम है याद रखना हर बदलाओ सुरुवात में मुश्किल मद्दे में असहज और अंत में सांदार होता है अगर रास्ता खुबसूरत हो तो पता करना किस मंजिल को जाता है बगर मंजिल खुबसूरत हो तो रास्ते की परवाह कभी मत करना याद रखना अगर अगल गलत रास्ते पर चलोगे तो हो सकता है इस सुरुवात में तुम्हें बहुत काम्यावी मिले बहुत खुसिया मिले मगर अंत में तुम्हारी हार होगी और अगर तुम सही रास्ते पर चलोगे तो भले ही सुरुवात में कदम कदम पर ठोकरे मिले मु पर अपना भी खेयाल रखना हमेशा मुस्कुराते रहना कभी अपने लिए तो कभी अपनों के लिए दोस्तों यदि आपको यह वीडियो चलगी हो तो वीडियो को लाइक करें और कमेंट वॉक्स में उन्हों सिवाय लिखें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवा करें अवारे ।ो ऑदो